Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम गणित के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हल करेंगे जो आपकी आगामी प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे, तो इसलिए वीडियो को अंत तक देखते रहें। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। यदि ए धन बी बराबर पाँच और ए ऋण बी बराबर तीन हो तो दो ए का वर्ग धन बी का वर्ग बराबर क्या होगा। तो आइए सॉल्व करते हैं। देखिए हमारे पास यहाँ दिया गया है ए धन बी बराबर पाँच, तो इसको समीकरण नंबर एक कर लेते हैं। और दूसरा दिया गया है ए ऋण बी बराबर तीन, इसको समीकरण नंबर दो दे देते हैं। देखिए यहाँ पर एक बी जो है वो प्लस में है और एक माइनस में है, तो इन दोनों समीकरणों को जोड़ देते हैं। ठीक है, तो देखिए ए और ए कितना हो जाएगा, दो ए हो जाएगा। और यहाँ देखिए ये धन भी है और ये ऋण भी है, तो ये दोनों कट जाएंगे। पाँच और तीन आठ हो जाएगा। इससे हम ए का मान निकाल लेंगे और फिर समीकरण नंबर एक या दो में रख के बी का मान निकाल लेंगे। ठीक है, तो देखिए ए का मान निकालना है, दो का इधर पक्षांतरण करते हैं तो ये हो जाएगा ए बराबर आठ, ये दो गुणे में है, इधर आएगा तो बटे में आएगा। ठीक है, तो देखिए ए बराबर दो से आठ को काटेंगे, कितनी बार कटेगा, चार बार, तो ए बराबर कितना आ गया, चार आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए ये ए का मान निकल गया, तो अब हम मान निकालना है हमें बी का, तो समीकरण नंबर एक में ए का मान रख देते हैं। तो समीकरण नंबर एक क्या है, ए धन बी बराबर पाँच। ठीक है, तो ए का मान हमारे पास चार है, तो ये हो जाएगा चार धन बी बराबर पाँच। ठीक है, बी का मान निकालना है तो चार का इधर पक्षांतरण करते हैं, तो ये हो जाएगा बी बराबर, इधर पाँच पहले से है, पाँच ऋण ये इधर जाएगा धन में है तो इस साइड ऋण में हो जाएगा, पाँच ऋण चार। ठीक है, तो बी बराबर पाँच में से चार गया, कितना बचा, एक। तो देखिए बी बराबर कितना आ गया, एक आ गया। अब हमें मान ज्ञात करना है दो ए का वर्ग धन बी का वर्ग का। देखिए दो ए का वर्ग धन बी का वर्ग का मान ज्ञात करना है, तो देखिए यहाँ पर मान रखते हैं दो गुणा, ठीक है, ए का वर्ग मतलब ए क्या है, चार, तो चार का वर्ग धन बी का वर्ग मतलब बी क्या है, एक, तो बी के स्थान पर एक का वर्ग हो जाएगा। ठीक है, आगे हल करते हैं। दो गुणा चार का वर्ग क्या होता है, चार गुणा चार मतलब चार चौके सोलह, धन एक का वर्ग क्या होता है, एक होता है। ठीक है, तो यहाँ देखते हैं सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस और एक तैंतीस। ठीक है, तो देखिए इस पूरे का मान क्या हो गया, तैंतीस हो गया। दो ए का वर्ग धन बी का वर्ग का मान कितना आ गया, तैंतीस आ गया। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, वर्गमूल के अंदर चार बटे पच्चीस गुणा वाई बराबर सोलह बटे छः सौ पच्चीस, तो y का मान ज्ञात करो। तो इस y का हमें मान ज्ञात करना है, तो आइए इसे सॉल्व करते हैं। देखिए हमारे पास दिया गया है वर्गमूल के अंदर चार बटे पच्चीस गुणा y बराबर सोलह बटे छः सौ पच्चीस। ठीक है, देखिए यहाँ पर वर्गमूल दिया है तो दोनों पक्षों का वर्ग कर देते हैं। जब दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो यहाँ पर वर्ग करेंगे तो वर्गमूल वर्ग से कट जाएगा, तो यहाँ आ जाएगा चार बटे पच्चीस गुणा y बराबर हो जाएगा, यहाँ देखिए सोलह बटे छः सौ पच्चीस का वर्ग करना है तो ये हो जाएगा सोलह सोलह बटे छः सौ पच्चीस गुणा सोलह बटे छः सौ पच्चीस। ठीक है, अब देखिए इस y का मान ज्ञात करना है तो ये चार बटे पच्चीस को इधर पक्षांतरण करते हैं तो ये हो जाएगा y बराबर सोलह बटे सोलह गुणा सोलह बटे छः सौ पच्चीस गुणा छः सौ पच्चीस गुणा, अब देखिए यहाँ इधर गुणे में है तो इधर भी गुणे में जाएगी, लेकिन देखिए ये जो बटे में है ये गुणे में जाएगा और जो ये चार गुणे में है वो बटे में आ जाएगा। ठीक है, देखिए संख्या का पक्ष पलटता है तो संख्या भी पलट जाती है। चार बटे पच्चीस था तो पच्चीस बटे चार हो गया, कुछ कटता होगा तो सरल करते हैं। चार से सोलह को काटते हैं, कितनी बार कटेगा, चार चौके सोलह, और पच्चीस से छः सौ पच्चीस को काटेंगे। देखिए छः सौ पच्चीस जो है वो पच्चीस का वर्ग होता है, तो पच्चीस से छः सौ पच्चीस को काटेंगे, कितनी बार कटेगा, पच्चीस बार। तो देखिए यहाँ पर क्या बचा हमारे पास, y बराबर यहाँ बचा सोलह गुणा चार मतलब सोलह चौके चौंसठ बटे छः सौ पच्चीस गुणा पच्चीस। तो देखिए y बराबर चौंसठ बटे यहाँ पर गुणा करते हैं पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस की पाँच, कितना बचा बारह। ठीक है, अब पच्चीस दूनी पचास, पचास और बारह बासठ, तो बासठ की दो, कितना बचा छः। ठीक है, पच्चीस छक्के एक सौ पचास, ठीक है, एक सौ पचास और ये छः कितना हो जाएगा एक सौ छप्पन।
तो देखिए y बराबर कितना आ गया, चौंसठ बटे पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। और देखिए ऑप्शन में यदि दशमलव के रूप में दिया है तो इसको हम काट सकते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल दूसरे समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल का नौ गुना है। यदि पहले त्रिभुज की भुजा 18 सेंटीमीटर है तो दूसरे त्रिभुज की भुजा ज्ञात करो। तो आइए इसे सॉल्व करते हैं। माना दूसरे त्रिभुज की भुजा x है, ठीक है, माना दूसरे त्रिभुज की भुजा x है। तो देखिए यहाँ पर क्या दिया है, दो समबाहु त्रिभुजों के क्षेत्रफल के बीच संबंध दिया गया है। तो देखिए समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है करणी तीन बटे चार गुणा भुजा का वर्ग होता है। ठीक है, तो जो प्रश्न में दिया है वो संबंध लिखते हैं। यहाँ दिया है पहले त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर नौ गुणा, क्योंकि पहले त्रिभुज का क्षेत्रफल दूसरे त्रिभुज के क्षेत्रफल से नौ गुना है, तो नौ गुणा दूसरे त्रिभुज का क्षेत्रफल हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, करणी तीन बटे चार गुणा भुजा का वर्ग। तो पहले त्रिभुज की भुजा क्या है, अठारह सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा अठारह का वर्ग बराबर नौ गुणा दूसरे त्रिभुज का क्षेत्रफल हो जाएगा करणी तीन बटे चार, और दूसरे की भुजा हमने क्या माने हैं, एक्स माने हैं, तो एक्स का वर्ग हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए करणी तीन बटे चार और इधर भी करणी तीन बटे चार दोनों गुणे में है, तो ये दोनों कट जाएंगे। ठीक है, एक्स का मान ज्ञात करना है हमें, तो ये नौ का भी इधर पक्षांतरण करते हैं, तो ये हो जाएगा अठारह का वर्ग बटे नौ बराबर एक्स का वर्ग। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर अठारह का भी वर्ग है, एक्स का भी वर्ग है, तो जो नौ है उसको भी वर्ग के रूप में लिखते हैं, तो नौ का का वर्ग है तीन का, तो ये हो जाएगा अठारह बटे तीन पूरे का वर्ग, क्योंकि तीन का भी वर्ग है और अठारह का भी वर्ग है, बराबर एक्स का वर्ग। अब देखिए दोनों पक्षों में वर्ग है तो वर्ग से वर्ग को काट देते हैं। ठीक है, और इस तीन से अठारह को काटते हैं तो तीन छिंग अठारह। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर क्या आ गया हमारे पास, छः बराबर इधर क्या बचा एक्स। ठीक है, तो एक्स बराबर छः। तो देखिए दूसरे त्रिभुज की भुजा क्या है, एक्स बराबर छः, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, किसी मूलधन पर आठ प्रतिशत की दर से आठ महीने का और छः प्रतिशत की दर से चौदह महीने का ब्याज का अंतर दो सौ रुपये है, तो मूलधन ज्ञात करो। तो आइए इसे सॉल्व करते हैं।
देखिए हमें मूलधन ज्ञात करना है, तो माना माना मूलधन एक्स रुपये है, ठीक है। और हमारे पास क्या दिया गया है, इन दोनों के जो महीने हैं उनके ब्याज के रूप में संबंध दिया गया है, ठीक है। तो देखिए साधारण ब्याज बराबर होता है, साधारण ब्याज बराबर होता है मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ, ठीक है। तो यही सूत्र लगाकर यहाँ पर संबंध लगाते हैं। तो देखिए किसी मूलधन पर आठ प्रतिशत वार्षिक दर से आठ महीने का और छः प्रतिशत दर से चौदह महीने, इन दोनों के बीच का अंतर कितना है, दो सौ रुपये। तो देखिए चौदह महीने बढ़े हैं तो चौदह महीने में से आठ महीने को घटाएंगे तो यह हो जाएगा, मूलधन क्या है हमारा, एक्स है, तो एक्स गुणा दर कितनी है, यहाँ पर देखिए दर कितनी है छः प्रतिशत गुणा समय, देखिए समय यहाँ पर कितना दिया गया है चौदह महीने, लेकिन देखिए हमारा समय जो है होता है वो मूलधन गुणा दर गुणा समय, तो समय होता है हमारा वर्ष में, तो यहाँ पर महीने में दिया गया है तो ये हो गया चौदह बटे सौ होता है गुणा, अब देखिए ये महीने में दिया गया है तो इसमें बारह का भाग दे देंगे तो ये वर्ष में हो जाएगा, ठीक है। ऋण यहाँ पर देखिए मूलधन कितना है हमारा एक्स गुणा दर कितनी है आठ प्रतिशत गुणा समय कितना है आठ महीने, आठ बटे सौ गुणा ये आठ महीने को वर्ष में बदलने के लिए बारह का भाग दे देंगे बराबर। देखिए इन दोनों के बीच का अंतर कितना है, ब्याज का अंतर है दो सौ रुपये, तो बराबर दो सौ आ जाएगा। अब इसको हल कर लेते हैं। देखिए x का गुणा इससे करेंगे तो सबसे पहले चौदह छिंग चौरासी और x तो चौरासी एक्स ऋण, यहाँ देखिए आठ अटैया चौंसठ और x का गुणा करेंगे तो x बटे, आप देखिए इन दोनों को एलसीएम लेके जोड़ना था, लेकिन यहाँ भी सौ गुणा बारह है और यहाँ भी सौ गुणा बारह है, तो इनको जोड़ना घटाना डायरेक्ट कर लेंगे तो ये हो जाएगा सौ गुणा बारह कितना हो जाएगा बारह सौ बराबर कितना आ जाएगा दो सौ आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर इस बारह सौ का इधर पक्षांतरण कर देते हैं हम और इनका जोड़ना घटाना कर देते हैं। तो यहाँ पर घटाव का चिन्ह है तो घटा देते हैं, चौरासी में से चौंसठ घटेगा कितना आ जाएगा बीस एक्स बराबर, देखिए यहाँ पर ये बटे में है इधर जाएगा तो गुणे में जाएगा, तो ये हो जाएगा दो सौ गुणा बारह सौ ठीक है, अब हमें x का मान ज्ञात करना है, तो ये जो 20 है इसका इधर पक्षांतरण करते हैं, तो ये गुणे में है, इस पक्ष में जाएगा तो बटे में आएगा, तो x बराबर 200 गुणा 1200 बटे 20 हो जाएगा। ठीक है, अब 20 से 200 को काटेंगे, कितने बार कटेगा, 10 बार कटेगा। ठीक है, अब 10 गुणा 1200 कितना हो जाएगा, 12000। ठीक है, तो x बराबर 12000। ठीक है, तो x बराबर 12000 ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन बटन को दबा दें। धन्यवाद।